लिटर और मिलीलिटर का संबंध। पिछली वीडियो में हमने लिटर और मिलीलिटर के संबंध के बारे में जाना। चलिए इस वीडियो में हम जानेंगे अलग-अलग इकाइयों का उपयोग करके एक लिटर बनाना। आपको पता है कि 500 मिलीलिटर को दो बार मिलाने से एक लिटर बनता है।
हाँ श्रीमान।
कोई और इकाइयां हैं जिसको जोड़कर हम एक लिटर बना सकते हैं?
श्रीमान, थोड़ा और विस्तार से पूछिए, मुझे ठीक से समझ नहीं आया।
उदाहरण के लिए, क्या तुम्हें लगता है कि 250 मिलीलीटर के ग्लास को मिलाकर एक लिटर बनाया जा सकता है?
जी हाँ, बनाया जा सकता है।
नहीं, मुझे नहीं लगता कि 250 मिलीलीटर से एक लिटर बनाया जा सकता है।
हम्म, तो चलो हम सभी देखते हैं कि कैसे 250 मिलीलीटर और अन्य इकाइयों को जोड़कर एक लिटर बनाया जा सकता है। इन दोनों ग्लासों में 250 मिलीलीटर पानी है। दोनों को मिला दिया जाए तो कितना पानी होगा?
हम्म, 500 मिलीलीटर पानी।
सही कहा तुमने चिंटू हाथी। अगर हम 250 मिलीलीटर के दो और पानी के गिलास मिला दें तो कुल कितना पानी होगा?
500 मिलीलीटर और 500 मिलीलीटर हुए 1000 मिलीलीटर, मतलब एक लिटर।
बिल्कुल सही। अब यह देखो, एक बोतल में 200 मिलीलीटर तेल है और दूसरे में 300 मिलीलीटर। अब बताओ कि 1000 मिलीलीटर या एक लिटर की बोतल पूरा भरने के लिए तुम्हें और कितना तेल चाहिए?
क्या इसका उत्तर 400 मिलीलीटर है?
ध्यान से देखो, 200 और 300 ml जोड़कर होते हैं 500 ml, तो फिर 500 ml और जोड़ने पर एक लिटर बनेगा।
तुमने सही जवाब दिया। अब बताओ कि कितने 100 मिलीलीटर के ग्लास से एक लिटर बनेगा?
100 मिलीलीटर के 10 ग्लास से 1000 मिलीलीटर बनता है, मतलब 10 गुना 100 मिलीलीटर से एक लिटर बनता है।
अब मेरे एक और सवाल का जवाब दो। इस बोतल में 200 मिलीलीटर पानी है, ऐसे कितने 200 मिलीलीटर और जोड़ने से 1000 मिलीलीटर पानी बनेगा?
मुझे पता है कि 200 मिलीलीटर को पांच बार जोड़ने से 1000 मिलीलीटर या एक लिटर बनता है। तो इस बोतल में अगर हम चार बार 200 मिलीलीटर डालें तो एक लिटर बन जाएगा।
बहुत खूब हाथी, मतलब 200 मिलीलिटर को 5 गुणा करने से 1 लिटर बनता है। यह देखो, हमारे पास 400 मिलीलिटर दूध है, हमें चाहिए 1000 मिलीलिटर या फिर 1 लिटर दूध। अब देखो, यह 200 मिलीलिटर और 300 मिलीलिटर के पैकेट हैं। कौन से तीन एक जैसे पैकेट मिलाकर 1000 मिलीलिटर बन जाएंगे?
क्या तीन तीन सौ मिलीलीटर के पैकेट मिलाकर एक हज़ार मिलीलीटर बना सकते हैं?
मुझे लगता है कि इसका सही उत्तर 200 मिलीलीटर है। 200 मिलीलीटर के तीन पैकेट मिलाने से 600 मिलीलीटर बनता है, इसीलिए हमें 200 मिलीलीटर के तीन पैकेट चाहिए। 600 मिलीलीटर को 400 मिलीलीटर के साथ मिलाने से एक लिटर बनता है।
बिल्कुल सही। हम देख सकते हैं कि सिर्फ 500 मिलीलिटर ही नहीं, हम और भी बहुत सारी इकाइयों को मिलाकर 1000 मिलीलिटर या 1 लिटर बना सकते हैं।
जी श्रीमान, अब समझ आया।
तो बच्चों, आज हमने सीखा कि कैसे अलग-अलग इकाइयों का प्रयोग करके 1 लिटर बनाया जा सकता है।